स्क्रीन पे एक तस्वीर देख रहे हैं आप और इस तस्वीर में आपको पीछे एक जाने पहचाने चेहरे का मूर्ति का रूप देखने को मिलेगा। ये जाना पहचाना चेहरा है कौन? भारतीय पायलट अभिनंदन वर्धमान। आपको याद होगा बालाकोट स्ट्राइक और उसके बाद के ऑपरेशन, जिसके बाद मिग 21 विमान और एफ सिक्सटीन की लड़ाई जिसमें अभिनंदन वर्धमान पाकिस्तान में पकड़े गए थे। ये जो पूरा ऑपरेशन हुआ था ना पाकिस्तान की तरफ से, उस ऑपरेशन का एक मास्टरमाइंड था। उस मास्टरमाइंड के साथ पाकिस्तानी सेना ने कथित तौर पर क्या किया है। इस वक्त पाकिस्तानी एयरफोर्स में तेरह अधिकारियों के ऊपर बहुत बड़ी कार्रवाई की गई है और बहुत बड़ी तोड़फोड़ मची है पाकिस्तान के अंदर। जानेंगे पाकिस्तानी वायुसेना में ये तोड़फोड़ क्यों मची हुई है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है। हमेशा की तरह CIS news network के इस एपिसोड में जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। कहते हैं ना, विनाश काले विपरीत बुद्धि, कुछ वैसा ही इस वक्त पाकिस्तान के अंदर भी देखने को मिल रहा है। पाकिस्तान में राजनीतिक अस्थिरता तो है ही, साथ ही साथ पाकिस्तान के अंदर आर्थिक तबाही भी फैल रही है। इसी बीच जनरल मुनीर के बारे में ये कहा जा रहा है कि जनरल मुनीर जो फैसले ले रहे हैं वो फैसले कहीं न कहीं पाकिस्तान की तबाही को न्योता दे रहा है। पाकिस्तान में सेना राजनीति में पूरी तरीके से हावी है और ये किसी से छिपा हुआ नहीं है। पिछली बार जब बहुत हो हंगामा हुआ था, इमरान खान के प्रोटेस्टर्स ने हो हंगामा किया था, पाकिस्तानी सेना ने अपने ही तीन अफसरों के ऊपर कार्रवाई की थी। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख सकते हैं और इसमें कहा गया था कि इन तीन अफसरों ने जानबूझकर खान के प्रोटेस्टर्स को रोका नहीं, इसकी वजह से इनके ऊपर कार्रवाई की जा रही है। तो वहीं दूसरी तरफ स्क्रीन पर एक दूसरी खबर देखिए, एक्स लाहौर कमांडर को भी जांच के दायरे में लाया गया था कि आखिरकार उनके घर के अंदर प्रदर्शनकारी कैसे पहुंचे थे। नौ मई को जो घटना हुई थी, उस घटना के बाद पाकिस्तानी सेना ने कुछ इसी तरीके के एक्शन लेने शुरू कर दिए थे। खैर, अब यहाँ पर एक्शन एक लेवल और आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है और इस बार जो एक्शन है ये पाकिस्तान के एयरफोर्स पर हुआ है और तेरह अधिकारियों का कोर्ट मार्शल हो गया है। आपको बता दें, इनमें भारत पर हमला करवाने वाला भी शामिल है, ऐसा कहा जा रहा है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख सकते हैं, नवभारत टाइम्स की ये आर्टिकल है जिसमें कहा जा रहा है कि पाकिस्तानी एयरफोर्स में एक बड़ी कार्रवाई हुई है, तेरह अधिकारियों का कोर्ट मार्शल करवाया गया है। स्क्रीन पर एक ट्वीट देख सकते हैं आदिल राजा, इनके तरफ से एक ट्वीट सोशल मीडिया पर जारी किया गया है। इन्होंने इसमें लिखा है कि ये breakingnews है और ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट के जो हीरो हैं air marshal retired Javed, air marshal Ehsan Rafiq, air marshal Tariq और 10 और अधिकारियों, जिसमें wing commander Waqas, wing commander Shirazi, इन सबको कोर्ट मार्शल कर दिया गया है। अब इनका क्या आरोप है? इनका आरोप है कि इन्होंने सच दुनिया के सामने ला दिया था एयरफोर्स चीफ जाहिर बाबर सिद्धू का, और इस सच की वजह से इन 13 अधिकारियों को कोर्ट मार्शल किया गया है। अब ये सच क्या है तो आपको बता दें, सबसे बड़ी बात तो ये कहा जा रहा है कि कोर्ट मार्शल के साथ-साथ इन्हें अरेस्ट भी कर लिया गया है। 13 में से 7 ऐसे हैं जो बड़े अधिकारी हैं, इनमें से कई ऐसे भी हैं जो रिटायर हो चुके हैं और इन सभी को अरेस्ट कर लिया गया है इस आर्टिकल के हिसाब से। आपके मन में ख्याल आएगा कि सबसे पहले उस चीफ जिसके ऊपर आरोप लग रहा है उसके बारे में जाने कि वो कौन है। तो स्क्रीन पर आपको दिख रहे हैं ये, ये हैं पाकिस्तानी एयरफोर्स के चीफ और इस वक्त ये किसके साथ बैठकर इस आर्टिकल में तस्वीर खिंचवा रहे हैं तो आपको बता दें ये चाइना के जेइडोंग के साथ बैठकर तस्वीर खिंचवा रहे हैं, डील फाइनल करने की कोशिश कर रहे हैं। इनके आसपास से होती हुई ही कहा जाता है कि ज़्यादा से ज़्यादा डील गुजरती है जो वायुसेना के लिए की जाती है। पाकिस्तानी वायुसेना के लिए हथियारों को खरीदना हो या फिर पाकिस्तानी वायुसेना के लिए कुछ मॉडिफिकेशन वगैरह करवाने हो या कुछ प्लान लाना है, ये सारा कुछ कहा जाता है कि इनके ही नज़रों के सामने से गुजरता है। अब ये जो 13 अधिकारी हैं, इन 13 अधिकारियों में एयर मार्शल जावेद सईद का नाम बहुत ही ज़्यादा सामने आ रहा है। क्यों आ रहा है? क्योंकि इन्हें, इन्हें कहा जाता है ऑपरेशन स्विफ्ट रिटोर्ट, इसका मास्टरमाइंड यानी पूरा प्लान करने वाले यही थे। अब आपको याद होगा बालाकोट स्ट्राइक के बाद जो पाकिस्तानी वायुसेना के साथ भिड़ंत हुई थी और इस भिड़ंत के बाद अभिनंदन वर्धमान का फाइटर जेट क्रैश हो गया था और अभिनंदन वर्धमान पाकिस्तान के अंदर गिरे थे, जिसके बाद उन्हें पकड़ लिया गया था। वैसे आपको बता दें एक अजीब सी चीज है, आप उन्हें देखेंगे और सोचेंगे तो आपको भी लगेगा कि ये तो हद हो गई। अब क्या हुआ है, स्क्रीन पर इस इमेज को देख सकते हैं। इस इमेज में पाकिस्तान में एक स्टेचू बनाया गया है इंडियन पायलट अभिनंदन वर्धमान का, और उन्हें दिखलाया गया है कि किस तरीके से पाकिस्तानी उन्हें पकड़ रहे हैं और एक पूरा म्यूजियम ही बना दिया गया है जहां पर वर्धमान के प्लेन के टुकड़े भी रखे गए हैं। इसके अलावे वो जो मजाकिया तौर पर बिल था, जिस बिल में मिग 21 की कीमत लिखी गई थी, उसे भी इसमें रखा गया है। और ये पाकिस्तानी सेना अपने आप को खुश करने के लिए और अपने लोगों को खुश करने के लिए कि देखो हमने अभिनंदन वर्धमान को पकड़ा था, जबकि मिग 21 से एफ सिक्सटीन को मारकर गिराना खुद में बहुत बड़ी बात है। खैर, और उसके बाद फिर मजबूर होकर छोड़ देना, ये दूसरी बड़ी बात है। पर ये जो पूरा ऑपरेशन चलाने वाले थे शहीद, उनको भी अरेस्ट कर लिया गया है, ये कहा जा रहा है। इन सब की गलती क्या है तो आपको बता दें, कहा जा रहा है कि इन सब की दो गलतियां हैं। पहली गलती ये बताई जा रही है कि इन लोगों की वजह से कई ऐसे भ्रष्टाचार वाले डील थे जो खुलासा होकर दुनिया के सामने आ गए। जहीर बाबर सिद्धू जो कि पाकिस्तानी वायुसेना के प्रमुख हैं, उनको लेकर कहा जा रहा है कि इन अधिकारियों ने कई सारी चीजें दुनिया के सामने लाकर रख दी है। भ्रष्टाचार को बहुत छिपाया गया था, लेकिन बाद में ये मीडिया में लीक हो गया है। पाकिस्तानी वायुसेना ने जांच करवाई है और अब करीब तेरह अधिकारियों का कोर्ट मार्शल कर दिया गया है। फिर ये भी कहा जा रहा है जो अधिकारियों को पकड़ा गया है वैसे भी अधिकारी हैं जो ठीक वायुसेना प्रमुख के बाद आते हैं, मतलब आने वाले समय में उनका वायुसेना बनने का चांस है। इसलिए भी अपने विरोधियों को कथित तौर पर पाकिस्तानी वायुसेना प्रमुख छटैया कर रहे हैं। पाकिस्तानी सेना प्रमुख के बारे में कहा जाता है कि हथियारों की खरीद में काफी कुछ हुआ है और काफी कुछ पैसा बना है। उन पर यह भी आरोप लगता है। महंगी गाड़ी है उनके पास, महंगा घर है उनके पास, बड़े काबिल अधिकारियों को उन्होंने बिना काम के किसी किसी पोस्ट पर तैनात कर दिया है। पाकिस्तानी सेना के कई अधिकारियों ने मिलकर वायुसेना प्रमुख जहीर बाबर सिद्धू के खिलाफ एक श्वेत पत्र जारी किया था। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।